टीम दृष्टि प्रस्तुत कर रही है किताबों की एक नई श्रृंखला, प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज। इस सीरीज में है छह पुस्तकें, जिनकी मदद से आप कर सकेंगे प्रीलिम्स परीक्षा के लिए दस हजार से अधिक प्रश्नों का अभ्यास, ताकि परीक्षा में अधिकांश प्रश्न आपको जाने पहचाने से लगें और आप आसानी से भेद सकें प्रीलिम्स का चक्रव्यूह। इन किताबों में शामिल हैं आज तक पूछे गए व भविष्य के लिए संभावित सभी प्रश्न, IAS, PCS, UGC NET, CDS, NDA व सीएपीएफ आदि सभी परीक्षाओं के प्रश्नों का संकलन, प्रत्येक प्रश्न के उत्तर की विस्तृत व्याख्या। प्रीलिम्स प्रैक्टिस सीरीज की छह किताबें हैं। भारतीय संविधान व राजव्यवस्था 1600 से ज्यादा प्रश्न, भारतीय इतिहास एवं कला संस्कृति 2300 से ज्यादा प्रश्न, भूगोल एवं पर्यावरण पारिस्थितिकी 2500 से ज्यादा प्रश्न, भारतीय अर्थव्यवस्था 1200 से ज्यादा प्रश्न, सामान्य विज्ञान एवं विज्ञान प्रौद्योगिकी 1500 से ज्यादा प्रश्न, भारत 2020 बजट आर्थिक सर्वेक्षण व current affairs, इसमें है 1500 से ज्यादा प्रश्न। खरीदने के लिए संपर्क कीजिए अपनी नजदीकी बुक शॉप से या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट drisht ias dot com या मंगवा लीजिए अमेजॉन अथवा फ्लिपकार्ट से। आपकी सुविधा के लिए इन किताबों के डायरेक्ट लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दिए गए हैं।
नमस्कार, आज के सेशन की शुरुआत करते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन से। अनुभवी कवि और लेखक गुर्रम जशुआ के विचारों और विचारधारा ने दलितों की समस्याओं का समाधान किया है। ये किस राज्य से संबंधित हैं? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, गुजरात, कर्नाटक या केरल। आंध्र प्रदेश राज्य सरकार ने गुंटूर में गुर्रम जशुआ कला प्रांगणम स्थापित करने के लिए प्रशासनिक मंजूरी दी है। इस परियोजना के लिए तीन करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। राज्य सरकार 28 सितंबर को गुर्रम जशुआ की 125वीं जयंती समारोह को भव्य रूप से आयोजित करने जा रही है। अनुभवी कवि और लेखक गुर्रम जशुआ के विचारों और विचारधारा ने दलितों की समस्याओं का समाधान किया है। जशुआ ने खुद अपने युवा दिनों में सामाजिक बहिष्कार का सामना किया, जिसने उन्हें अपनी पीढ़ी की कठोर वास्तविकताओं को दर्शाती कविताएं लिखने के लिए प्रेरित किया। इस तरह प्रैक्टिस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन ए, आंध्र प्रदेश।
हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English.
आज के सेशन का पहला सवाल, हाल ही में केंद्रीय गृह मंत्री ने केवीआईसी की किस परियोजना के तहत 100 इलेक्ट्रिक पहियों का वितरण किया है? ऑप्शंस हैं किसान संपदा योजना, KumharSashakteekaranYojna, प्रधानमंत्री बेरोजगार भत्ता योजना या पीएम स्वनिधि योजना। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने केवीआईसी खादी और ग्रामोद्योग आयोग की KumharSashakteekaranYojna के तहत 100 इलेक्ट्रिक कुम्हार पहियों का वितरण किया। हाशिए पर स्थित कुम्हार समुदाय को ये इलेक्ट्रिक पॉटर व्हील आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत वितरित किए गए। केवीआईसी की KumharSashakteekaranYojna के तहत प्रशिक्षित कारीगरों को पहियों का वितरण किया गया था। केवीआईसी एक वैधानिक निकाय है जिसे 1956 में खादी और ग्रामोद्योग आयोग अधिनियम के तहत स्थापित किया गया था। यह सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय के तहत काम करता है। इस तरह पहले सवाल का सही उत्तर है ऑप्शन बी, KumharSashakteekaranYojna. क्वेश्चन नंबर टू, पेंटानल में दुनिया की सबसे बड़ी उष्ण कटिबंधीय आर्द्र भूमि की संख्या है। यह किस देश में स्थित है? ऑप्शन है अमेरिका, ब्राजील, अर्जेंटीना या दक्षिण अफ्रीका। ब्राजील के पेंटानल में दुनिया की सबसे बड़ी उष्ण कटिबंधीय आर्द्र भूमि की संख्या है। उपग्रह के आंकड़ों के अनुसार पेंटानल में जंगल की आग की संख्या पिछले साल की समान अवधि की तुलना में 2020 में लगभग तीन गुना अधिक है। पेंटानल का विस्तार ब्राजील से पराग्वे और बोलीविया में है, जहां जैव विविधता का प्रचुर भंडार है। क्वेश्चन नंबर सेकंड का सही आंसर है option B, Brazil. Question number third, हाल ही में किस दक्षिण भारतीय वैज्ञानिक को वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए नेशनल अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया गया है? ऑप्शंस हैं Sundaram Pillai, V Krishnarajan Iyer, Rajasekhar, Kannan C S Warrier. भारतीय वैज्ञानिक कन्नन सी एस वॉरियर को वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए नेशनल अवार्ड ऑफ एक्सीलेंस प्रदान किया गया है। यह पुरस्कार भारतीय वानिकी अनुसंधान और शिक्षा परिषद द्वारा गठित किया गया है, जो भारत में वानिकी अनुसंधान के लिए शीर्ष निकाय है। वैज्ञानिक कन्नन भारत में जैव विविधता संरक्षण में सर्वश्रेष्ठ शोध कार्य के लिए Indian association of angiosperm taxonomy द्वारा गठित Rolla S Rao पुरस्कार के प्राप्तकर्ता भी हैं। वॉरियर एक संगीतकार भी हैं। उनकी शास्त्रीय रचना प्रकृति वंदनम है, जो यजुर्वेद पर आधारित है। क्वेश्चन नंबर थर्ड का सही आंसर है option D, Kannan C S Warrier. Question number fourth, विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग ने हाल ही में भारत रूस संयुक्त प्रौद्योगिकी मूल्यांकन और त्वरित व्यवसायीकरण कार्यक्रम शुरू किया है। यह कार्यक्रम अन्य किस संस्था के सहयोग से चलाया जा रहा है? ऑप्शंस है फिक्की, सेबी, ट्राई या इसरो।
विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग डीएसटी ने हाल ही में भारत रूस संयुक्त प्रौद्योगिकी मूल्यांकन और त्वरित व्यवसायीकरण कार्यक्रम शुरू किया है। यह कार्यक्रम Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry यानी फिक्की और Foundation for Assistance to Small Innovative Enterprises FASIE के साथ साझेदारी में शुरू किया गया है। इस कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य प्रौद्योगिकियों के विकास के लिए भारत और रूस के स्टार्टअप्स और एसएमई को जोड़ना है। इस कार्यक्रम का उद्देश्य विश्व स्तर पर सामाजिक चुनौतियों का समाधान करना है। इसका सही उत्तर है option A FICCI. Question number fifth, संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन ने हाल ही में Global Forest Resource Assessment FRA report जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत की रैंकिंग कितनी है? ऑप्शन है पहली, दूसरी, तीसरी या चौथी। संयुक्त राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन ने हाल ही में Global Forest Resource Assessment FRA report जारी की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक भारत ने पिछले एक दशक में वन क्षेत्रों की वृद्धि में शीर्ष दस देशों में तीसरा स्थान प्राप्त किया है। एक दशक के दौरान भारत ने औसतन हर साल शून्य दशमलव तीन आठ प्रतिशत वन लाभ या दो लाख छियासठ हजार हेक्टेयर वन वृद्धि दर्ज की। एफ आर ए दो हज़ार बीस ने एशियाई महाद्वीप में सामुदायिक प्रबंधित वन क्षेत्रों में उल्लेखनीय वृद्धि के लिए भारत सरकार के संयुक्त वन प्रबंधन कार्यक्रम को श्रेय दिया है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन सी तीसरा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत के इतिहास में ब्रिटिश उपनिवेशवाद का प्रथम चरण यानी वाणिज्यिक पूंजीवाद का चरण कब से कब तक माना जाता है? ऑप्शंस हैं 606 से सत्रह सौ सत्तावन, सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ तेरह, अठारह सौ तेरह से अठारह सौ अट्ठावन या अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ सैंतालीस। सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी के युद्ध के बाद ब्रिटेन की ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल पर प्रभुत्व स्थापित कर लिया, जहां से भारत में ब्रिटिश उपनिवेशवाद की शुरुआत मानी जाती है। उपनिवेशवाद के पहले चरण में ब्रिटिश कंपनी का पूरा ध्यान आर्थिक लूट पर ही केंद्रित रहा। इस चरण में ब्रिटिश कंपनी को व्यापारिक एकाधिकार के लिए पुर्तगाल, डच और फ्रांसीसी कंपनियों से कई युद्ध लड़ने पड़े। इस चरण में ब्रिटिश कंपनी का उद्देश्य भारत के व्यापार पर एकाधिकार करना और राजनीतिक प्रभाव स्थापित कर राजस्व प्राप्त करना था। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर ऑप्शन बी सत्रह सौ सत्तावन से अठारह सौ तेरह। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ, इजारेदारी प्रथा यानी Farming System से जुड़े निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, सत्रह सौ बहत्तर में एक पांच वर्षीय इजारेदारी प्रथा शुरू की गई। दूसरा, इस नई व्यवस्था के अनुसार नीलामी में सबसे कम बोली लगाने वाले को भू राजस्व वसूली का ठेका दिया जाता था। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? ऑप्शंस हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो।
सत्रह सौ बहत्तर में वॉरेन हेस्टिंग्स ने पाँच वर्षीय इजारेदारी प्रथा शुरू की। इस नई व्यवस्था के अनुसार नीलामी में सबसे अधिक बोली लगाने वाले को भू राजस्व वसूली का ठेका दिया जाता था। इस व्यवस्था के परिणाम भी ज़्यादा लाभकारी नहीं रहे। इससे भू राजस्व की रकम तो बढ़ गई, लेकिन वास्तविक वसूली प्रतिवर्ष घटती बढ़ती रहती थी। यह योजना कृषि की उन्नति, कृषकों का शोषण बंद करने और कंपनी की धन की आवश्यकताओं की पूर्ति करने में सफल नहीं हो सकी। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए केवल एक। क्वेश्चन नंबर एट, इन्होंने भारत से होने वाले धन के बहिर्गमन की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए the poverty and un British rule in India नामक पुस्तक लिखी और england date to india नामक लेख प्रस्तुत किया। इनका नाम था बाल गंगाधर तिलक, dada bhai naurozi, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर या गोपाल कृष्ण गोखले। धन के बहिर्गमन का अर्थ उन सभी भुगतानों से है जिसके तहत भारत की संपत्ति और संसाधनों का एक हिस्सा ब्रिटेन भेजा जा रहा था और जिनके प्रतिफल में भारत को कोई आर्थिक या भौतिक लाभ प्राप्त नहीं होता था। भारतीय धन के बहिर्गमन की ओर लोगों का ध्यान आकर्षित करने के लिए सबसे पहला प्रयास dada bhai naurozi ने अपनी पुस्तक the poverty and un British rule in India में किया। उन्होंने 1867 में लंदन में आयोजित ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की बैठक में england date to india नामक लेख प्रस्तुत किया। नौरोजी ने धन निष्कासन को अनिष्टों का अनिष्ट कहा। इसका सही उत्तर है option B Dada Bhai Naoroji. Question number nine, Sangam काल से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, प्रथम संगम पांड्य राजाओं की राजधानी मदुरै में अगस्त्य ऋषि की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। दूसरा, द्वितीय संगम का आयोजन कपाटपुरम में किया गया। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से सही है या है? ऑप्शन हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। संगम का अर्थ दक्षिण भारतीय कवियों के संघ, परिषद या गोष्ठी से है, जिसे राजकीय संरक्षण प्राप्त होता था। इन कवियों के द्वारा तमिल साहित्य रचा गया, जो संगम साहित्य के नाम से प्रचलित हुआ। प्रथम संगम पांड्य राजाओं की राजधानी मदुरै में अगस्त्य ऋषि की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। द्वितीय संगम का आयोजन कपाटपुरम में किया गया। तीसरे संगम का आयोजन भी मदुरै में किया गया, जिसकी अध्यक्षता नक्कीरर ने की थी। इस तरह इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। क्वेश्चन नंबर टेंथ, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, चीनी यात्री फाहियान पांचवी सदी की शुरुआत में गुप्त शासक चंद्रगुप्त प्रथम के शासनकाल में भारत आया था। दूसरा, ह्वेनसांग सातवीं सदी में हर्षवर्धन के समय भारत आया था। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या है? ऑप्शन हैं केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो।
प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोतों में चीनी यात्रियों के यात्रा वृत्तांत महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। चीनी यात्री फाहियान पांचवी सदी की शुरुआत में गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय यानी विक्रमादित्य के शासनकाल में भारत आया था। हेनसांग सातवीं सदी में हर्षवर्धन के समय भारत आया था। इनके अलावा इत्सिंग नामक चीनी यात्री सातवीं सदी के अंत में भारत आया था। इसने अपने विवरण में नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय और अपने समय के भारत का वर्णन किया है। इस तरह इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी, केवल दो। बात करते हैं आज के अभ्यास प्रश्न की। सीआरपीएफ का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 26 JULY, 27 JULY, 28 JULY या 29 JULY. आप अपना आंसर कमेंट बॉक्स में करना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए सवाल और इस सवाल के जवाब के साथ हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार।